सो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से दो नई वैकेंसीज़ की इन्फॉर्मेशन को हम लोग यहाँ पे जानेंगे। इनमें जो पहली वैकेंसी की जो आपके यहाँ पे जो डिटेल है, ये NHM के अंतर्गत यहाँ पे रहेगी। NHM है स्वास्थ्य विभाग का ये रिक्रूटमेंट है। इसमें अलग अलग पोस्ट यहाँ पे शामिल की जा रही। इसके बाद जो दूसरा नोटिफिकेशन आप लोग यहाँ पे जो देखेंगे, मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत वैकेंसी की जानकारी रहेगी। और मध्य प्रदेश का यहाँ पे जो सीहोर जिला है, यहाँ पे दोस्तों वैकेंसी यहाँ पे आई है। तो हम लोग यहाँ पे एक एक करके दोनों वैकेंसीज की डिटेल को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और इसी तरीके से वैकेंसीज़ की जानकारी आगे भी पाना चाहते हैं तो पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वैकेंसीज़ की जानकारी मिलती रहेगी। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने अपडेट को और बढ़ते हैं अपने पहले नोटिफिकेशन की ओर। तो पहला जो नोटिफिकेशन है NHM के अंतर्गत यहाँ पे वैकेंसी है, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं NHM का ये रिक्रूटमेंट है और NHM का ये लोगो भी यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। और ये वैकेंसी राष्ट्रीय आरोग्य अभियान इनके तरफ से रिक्रूटमेंट यहाँ पे निकाला गया। और आप सभी को यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ ये वैकेंसी NHM महाराष्ट्र के अंतर्गत यहाँ पे निकाली गई है। इसको देखिए मैं थोड़ा यहाँ पे जूम करता हूँ तो यहाँ पे जो है राष्ट्रीय आरोग्य अभियान जो कि NHM के अंतर्गत है और महाराष्ट्र महाराष्ट्र गवर्नमेंट का ये रिक्रूटमेंट है। आइए देख लेते हैं जल्दी जल्दी, मैं आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दूंगा, ठीक है। ऑर्थोपेडिक्स यहाँ पे पोस्ट है, एक पद है। पीडियाट्रिशियन के चार पद है, एनेस्थेटिक्स के यहाँ पे एक पद है, सर्जन के इसमें यहाँ पे दो, दोस्तों यहाँ पे दो पद हैं। इसके बाद देखिए डॉक्टर्स के लिए और भी वैकेंसी है, तो जल्दी से बता देता हूँ। रेडियोलॉजिस्ट की एक है, फिजिशियन की तीन है, ईएनटी सर्जन की एक है, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट की यहाँ पे एक है। इसके साथ साथ मेडिकल ऑफिसर के देखिए तो अलग अलग जगहों पे, ठीक है, अलग अलग यहाँ पे संस्थाओं में ये वैकेंसीज यहाँ पे एक है, तीन है, तीन है, पाँच है, एक है, ठीक है। तो करीब करीब टेन प्लस पोस्ट है मेडिकल ऑफिसर की। इसके बाद देखिए अब आते हैं पैरामेडिकल की जो वैकेंसी है, तो इसमें ऑडियोलॉजिस्ट की पोस्ट है, इसमें एक पद है। इसके बाद देखिए STAFF NURSE फीमेल, तो देख सकते हैं STAFF NURSE के करीब करीब यहाँ पे सात, दो, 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 देखिए कितनी सारी इसमें यहाँ पे पोस्ट इंक्लूड यहाँ पे कर ली गई। तो आप सभी लोग यहाँ पे सभी STAFF NURSE की वैकेंसीज को ऐड करेंगे तो ऐड करने के बाद करीब करीब 24 पोस्ट यहाँ पे STAFF NURSE की यहाँ पे जो है रहने वाली है। और ये सभी STAFF NURSE फीमेल कैंडिडेट्स के लिए बीएससी नर्सिंग और जीएनएम का डिप्लोमा इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा। इसमें बीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। इसके बाद मैनेजर पब्लिक हेल्थ के अंतर्गत यहाँ पे एक एक, एक पोस्ट है। यहाँ पे दोस्तों डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के लिए वैकेंसी है डाइक डाइक के अंतर्गत और पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। एमबीबीएस डॉक्टर्स आप लोग इसमें अप्लाई करेंगे। इसके बाद मैनेजर की पोस्ट है, एक पद है और इसमें एमबीए sorry M C A B tech B ये कैंडिडेट्स अप्लाई करें। और बी आई टी वाले, ठीक है, बी कंप्यूटर साइंस वाले, ये सभी कैंडिडेट्स आप लोग जो है इसमें अप्लाई करेंगे। काउंसलर की भी इसमें आप एक पोस्ट है, इसमें एम एस डब्ल्यू का कोर्स आप लोगों से मांगा जा रहा है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए अकाउंटेंट, तो एक पोस्ट यहाँ पे अकाउंटेंट की रहेगी, बीएससी होना ज़रूरी है। और जो टैली टैली का जो सॉफ्टवेयर आता है तो इस पर भी जो है आपको यहाँ पे कार्य आना चाहिए। ये जो नोटिफिकेशन है आप लोगों को देखिए, ये पूरा आपको अदर लैंग्वेज में आपको यहाँ पे दिया गया। और ये जो लैंग्वेज है पूरा महाराष्ट्रियन लैंग्वेज का आपको ये नोटिफिकेशन दिया जा रहा है। तो इस लैंग्वेज की यदि आपको यहाँ पे नॉलेज है तो आप लोग जो है इस नोटिफिकेशन को अच्छे से रीड कर लें और अप्लाई आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें जो आवेदन करने की यहाँ पे जो लास्ट डेट है 12 सितंबर यहाँ पे आप लोगों के लिए रहेगी, 12 सितंबर 2024। तो इस डेट तक जो है आपका आवेदन हो जाना चाहिए। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट वैकेंसी पे हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं। ये वैकेंसी एमपी गवर्नमेंट के अंतर्गत है, National Institute of Mental Health Rehabilitation Sehore. तो दोस्तों एन आई एम एस का ये रिक्रूटमेंट है, N I M S Sehore इसका जो कार्यालय है, ठीक है, सीहोर के अंतर्गत यहाँ पर रहेगा। और ये ऑल इंडिया वैकेंसी यहाँ पर आप लोगों के लिए निकाली गई। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये जो कार्यालय है एन आई एम एस का, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत यहाँ पे वर्क करता है। तो इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे। और इसमें दोस्तों देखिए असिस्टेंट प्रोफेसर की ये वैकेंसी आप लोगों के लिए यहाँ पे निकाली जा रही। और इसमें आपको सैलरी पैकेज बता दिया गया, डायरेक्ट यहाँ पे रिक्रूटमेंट है और डायरेक्ट यहाँ पे नहीं रहता है तो डेपुटेशन के थ्रू इसको यहाँ पे फिल यहाँ पे कर लिया जाएगा, ठीक है। इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे दी गई। इसमें जो डायरेक्ट यहाँ पे जो रिक्रूटमेंट है पीएचडी जो कैंडिडेट्स हैं साइकेट्रिक नर्सिंग में, तो ठीक है नर्सिंग कैंडिडेट्स के लिए है। साइकेट्रिक नर्सिंग में जो पीएचडी है डीएससी है आप लोग इसमें अप्लाई करेंगे। तीन वर्ष का इसमें आपको अनुभव चाहिए। और जो डेपुटेशन बेसिस पे है तो आप लोग आप लोगों के लिए यहाँ पे जो है फाइव ईयर का रेगुलर सर्विस जो है आपके पास यहाँ पे लेक्चरार के अंतर्गत, जो कि साइकेट्रिक नर्सिंग के अंतर्गत या फिर इसी पे लेवल के अंतर्गत आपका ये रहना चाहिए। इसमें दोस्तों देखिए आपको अप्लाई करना होगा। और इसमें दोस्तों देखिए एक और यहाँ पे बात है, ये वैकेंसी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए आपको यहाँ पे निकाली जा रही। तो दिव्यांग कैंडिडेट्स के लिए रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया हुआ है और इसमें आप लोगों को अप्लाई कर देना है। इसकी लास्ट डेट भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो देखिए इसको मैं थोड़ा जूम करता हूँ। तो आपका जो आवेदन है इस एड्रेस पे पहुँच जाना चाहिए और 45 दिनों के भीतर, ठीक है, 45 डेज़ के अंतर्गत जो है आपका नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन से, तो देखिए तीस अगस्त तीस अगस्त को ये नोटिफिकेशन जारी हुआ। चलिए मान के चलते हैं 24 अगस्त को भी ये नोटिफिकेशन अगर यहाँ पे जारी हुआ तो इसमें आपको यहाँ पे 45 दिन ऐड करना है, तो काफ़ी पर्याप्त समय है। आप लोग यहाँ पे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसी की डिटेल मिली है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन आगे भी मिलती रहेगी। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.